गाइस इस वीडियो में मैं आपको Chrome ब्राउसर को completely अनिस्टॉल करने के लिए बताऊंगा क्योंकि नॉर्मल तरीके से अनिस्टॉल करने से क्या होता है कि कुछ फाइल तब भी Chrome के रिलेटेट रह चाते है आपके सिस्टम में या आपके लाप्टॉप में और उन फाइल के का हैं अब करना हैं और आपके यह आप कर लिए और आपके सची करना है और अगर मैं इस स्टार्ट होगा, गर यह नो हम कर देता हूं तो तो आपके यह चेक मंक करना है और सो लेटी attack साधिक आपए अपनी कीबूड में विन्डूस प्लस बाइट को सब्सक्रास करना है और यहाँ पड़ यहाँ पर टाइप करकर आपको lotta पर और आपको यहां पर चले जाना है और आपको यहां पर यहां पर फोल्डर वाले फोल्डर में जाओ आपको आपको वहां पर Chrome के नेम से वो folders हो गा तो आपको उस folder को चलिक करका आपको उसे पर्मनेंटली डिलीट कर देना है डिलीट कर देने के बाद पढ़ा इसे कट करना है और आपको अगेन आपको Windows plus button को अपको रन प्रोगम को ऊपिन करना है और आपको यहां पर टाइप करना है अपने कीबोड में और और हो सकता है कुछ cia कुछ फॉर्ट लियुक्ठ सापने इहां पे तो आपको उसे as it is वैसा ही छोड़ देना है आपको यहाँ पर डिलीट नहीं करना है और आपको इसे कट करना है और आपका जो कुरूम ब्राजर है वो आपके सिस्टम से पर्मनेंटली डिलीट हो जाएगा तो गाइज मैं फिर मिलता हो नेक्स्ट वीडियो में तिल दैन और बवाई और एक बात और सस्क्राइब बटन पे दो तीन फैट लगा दिजेगा जिससे एक सस्क्राइब हो जाए और घंटी वंटी गिर जाए